टेम्परेरी पॉज एंड बैन। तो आप लोग यहाँ पे इस चीज़ को समझ गए हो। अभी बात करते हैं हम लोग इस चीज़ से नुकसान किसका है और फायदा किसका है। हेलो, हाँ जी नमस्कार, मेरा नाम है संदीप चौहान, आप देख रहे हैं Chauhan UK vibes. तो आज का जो वीडियो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसे कि काफी सारे लोगों के मेरे पास मैसेज आए हैं अर्ली मॉर्निंग कि सर व्हाट्सएप के ऊपर भी आए हैं, instagram के ऊपर भी आए हैं कि सर जो यूके है वो क्या इंटरनेशनल नर्सेज का RECRUITMENT बंद कर रही है, क्योंकि काफ़ी सारी न्यूज़ उनको मिल रही है। ये खाली न्यूज़ है, ये ऑफिशियली न्यूज़ नहीं है। ऑफिशियली कोई भी स्टेटमेंट ऐसा नहीं आया है कि जो यूके है वो इंटरनेशनल नर्सेज का RECRUITMENT बंद कर रही है ना। काफ़ी सारे वीडियोस भी उन लोगों ने देखे हैं जो कि वो लोग मुझे फॉरवर्ड कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि सर यूके है उन्होंने बैन लगा दिया इंटरनेशनल नर्सेज RECRUITMENT के ऊपर। तो भाई जो भी मेरी ये वीडियो देख रहे हैं उनको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ। देखो दो चीज़ें होती हैं, एक होता है बैन। बैन का मतलब होता है कि आज के बाद यूके इंटरनेशनल नर्सेज का RECRUITMENT एकदम बंद कर देगा। दूसरा होता है टेम्परेरी पॉज। उसके अंदर क्या होता है कि इस डेट के बाद यूके अपना इंटरनेशनल नर्सेज का RECRUITMENT बंद कर देगा, बट दो महीने बाद, तीन महीने बाद, चार महीने बाद, छह महीने बाद, एक साल बाद वो दोबारा से जो RECRUITMENT है उसको खोल देगा, है ना, दोबारा से RECRUITMENT स्टार्ट हो जाएंगे ना। तो दो चीजें होती हैं, एक बैन एक टेम्परेरी पॉज। अगर ये चीजें होती हैं तो ये टेम्परेरी पॉज होगा, बैन नहीं होगा। तो आप लोग जिनके दिमाग में ये चीजें आ गई हैं या फिर जो टेंशन लेके बैठा है कि भाई बैन हो गया अब तुम नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, तो भाई टेम्परेरी पॉज है। और देखो अभी हम लोगों ने वीडियो बनाना स्टार्ट किया इन चीज़ों के ऊपर। पहले क्या था कि हिंदी के अंदर कोई वीडियो नहीं बनाता था और जो ये न्यूज़ थी वो इतनी तेज़ सर्कुलेट नहीं होती थी। तो अभी क्या है कि हम, हम काफ़ी सारे लोग हैं जो कि वीडियोस बनाते हैं हिंदी के अंदर नर्सिस के लिए, इंटरनेशनल नर्सिस के लिए। तो अभी क्या होता है कि पहले भी ये वाले जो टेम्परेरी पॉज हैं, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ये कोविड के टाइम पे भी आए थे, ये 2021 मई जून जुलाई के अंदर भी ये पॉज आया था। बीच में ऐसा था कि काफ़ी ज़्यादा नर्सिस RECRUITMENT हो चुकी थी, तो उसके बाद भी एक बार टेम्परेरी पॉज आया था। बीच में आप लोगों ने सुना हो तो फ्रेशर्स की वैकेंसीज कम हो गई थी, उस समय भी फ्रेशर्स के लिए एक तरीके से पॉज आया था। उसके बाद बात करते हैं, ये रेड लिस्ट कंट्री वाला सीन हुआ था जिसके अंदर काफ़ी सारी रेड लिस्ट कंट्रीज थी जिनके अंदर से जो नर्सिस की RECRUITMENT थी यूके ने एकदम बंद कर दी थी। तो काफ़ी सारे ऐसे नर्सिस भी हैं जो नेपाल से हैं और वो फिर भी रिक्रूट हो रही हैं यूके के अंदर, एनएचएस के अंदर, इवन वो रेड लिस्ट कंट्री के अंदर हैं फिर भी, है ना। तो ये जो पॉज हैं, टेम्परेरी पॉज हैं, काफ़ी बार आए हैं, पर लोगों ने इनको इतना शो नहीं किया, इतना इनको तवज्जो नहीं दी, या फिर आप लोगों के सामने इतना लेके नहीं आए, क्योंकि उस वक्त चैनल्स नहीं थे हिंदी के अंदर बताने के लिए, है ना। तो आप लोग उस चीज़ को लेके टेंशन नहीं लेते थे और अपनी प्रिपरेशन के ऊपर ध्यान देते थे। सबको पता है कि टेम्परेरी पॉज है, आज बंद हुआ है कल खुलेगा, है ना, सबको पता था। तो क्या होता था कि उस वक्त कोई भी टेंशन नहीं लेता था। अगर सोचो इन चीज़ों के बारे में मुझे पता होता जब मैं अपनी प्रिपरेशन करता, मैं मेरी प्रिपरेशन करता कोविड के टाइम पे, तो कोविड के टाइम पे ये टेम्परेरी पॉज आया था जिस वक्त इन लोगों ने स्टूडेंट्स को भी लेना बंद कर दिया था, नर्सिस को भी लेना बंद कर दिया था। बट अगर उस समय मुझे न्यूज़ मिलती कि आ, ऐसी जिस तरीके से हमें अभी मिल रही है कि बैन लग गया है, तो डेफिनेटली मैं वहाँ पे डीमोटिवेट हो जाता और मेरी प्रिपरेशन मैं नहीं कर पाता। सही बात है कि नहीं? पर वो न्यूज़ मुझे नहीं मिली, जबकि एक वो टेम्परेरी पॉज था। अगर उस टेम्परेरी पॉज को अगर मुझे बैन करके दिखाया जाए तो डेफिनेटली मैं भी वहाँ पे डिमोटिवेट हो जाता और मैं मेरी प्रिपरेशन वहीं पे रोक देता। पर मुझे इस चीज़ के बारे में नहीं पता था, मैंने मेरी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखी।
जैसे वो टेम्परेरी पोस्ट खत्म हुआ, जैसे ही RECRUITMENT स्टार्ट हुई, मैं रिक्रूट हुआ और मैं यूके में आके काम करना मैंने स्टार्ट कर दिया। उसके बाद मैंने चैनल बना लिया और आप लोगों के सामने सारी चीज़ें ही है कि नहीं। तो there is a difference between temporary pause and ban. तो आप लोग यहाँ पे इस चीज़ को समझ गए हो। अभी बात करते हैं हम लोग इस चीज़ से नुकसान किसका है और फायदा किसका है। इस चीज़ से नुकसान उनका है जो कि इस न्यूज़ को सुन के पैनिक करेंगे। एक होता है फोमो, अगर आप लोगों ने सुना हो इस वर्ड के बारे में, फियर ऑफ मिसिंग आउट। तो अभी क्या है कि जिस तरीके की न्यूज़ आ रही है, जैसे कि मैंने बोला न्यूज़ है, कोई ऑफिशियली स्टेटमेंट इसके ऊपर नहीं आया है, है ना। तो वो बच्चे जो कि फियर ऑफ मिसिंग आउट के अंदर हैं फिलहाल, वो चाहते हैं कि मैं दिसंबर से पहले अपना एग्जाम दे दूं, दिसंबर से पहले मैं सारी चीज़ें कर लूं, जबकि वो लोग अपने एग्जाम को लेकर प्रिपेयर भी नहीं हैं फिलहाल, है ना, और रश कर रहे हैं, पैनिक कर रहे हैं। हम लोग भागते हैं, हम लोग अपना एग्जाम क्लियर करते हैं, हमको दिसंबर से पहले जाना ही है, इसके बाद तो दुनिया ख़त्म हमारी हो जाएगी, नहीं। तो उन लोगों के लिए भाई, अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं है, अगर आपने OET क्लियर नहीं किया है तो वैसे भी आप नहीं आ सकते, फिर चाहे वो बैन लगाएं चाहे वो टेम्परेरी पोस्ट लगाएं, बिना एग्जाम के तो आप वैसे भी नहीं आ सकते, है ना। अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं है, आपने अच्छे से प्रिपेयर नहीं किया है और आप एग्जाम क्लियर नहीं कर सकते हो, तो पैसा आपका वेस्ट होगा डेफिनेटली। अभी काफ़ी सारे बच्चे, जैसे मैंने आपको बताया, फोमो के अंदर, फियर ऑफ मिसिंग आउट के अंदर अपना एग्जाम बुक कर देंगे। अभी क्या होगा कि इस टेंशन के अंदर बच्चे ने एग्जाम तो बुक कर दिया पर वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं है, तो वो फेल हो जाएगा। फेल होने के बाद तो भाई वैसे भी नहीं आ सकते, जैसे मैंने अभी आपको बताया है ना। तो नुकसान में तो वही बच्चे रह गए जिन्होंने ये न्यूज़ सुनी, टेंशन में आए, एग्जाम बुक किया, एग्जाम दिया, फेल हो गए, है ना। तो उनके पास तो कोई रास्ता बचता ही नहीं है, उनको दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा। पर यहाँ पे उनका नुकसान हुआ पैंतीस हज़ार रुपये का, जो कि उन्होंने एग्जाम की फीस अपनी भरी है। यहाँ पे फायदे में कौन रहेगा? फायदे में वो बच्चा रहेगा जिसको पता है कि हाँ दिसंबर तक RECRUITMENT अपनी चल रही है, मेरे पास दिसंबर तक का टाइम है, मैं प्रिपेयर होता हूँ तो वेल एंड गुड, मैं अपना एग्जाम दे दूंगा, एग्जाम क्लियर कर लूंगा, जो समझदार बच्चा होगा। दूसरा बच्चा वो कि यार मेरे को दिसंबर तक से ज़्यादा टाइम लगेगा, मेरे को दिसंबर तक मेरा एग्जाम क्लियर नहीं होगा, क्योंकि उसको पता है मेरा एग्जाम तो वैसे भी क्लियर नहीं होगा, तो मैं वैसे भी नहीं जा सकता, चाहे कितनी ही वैकेंसीज हो और ना भी हो तो भी मैं नहीं जा सकता। सही बात है कि नहीं? मुझे लगता है कि मेरा दिसंबर तक एग्जाम क्लियर नहीं होगा, मेरे को मेरी प्रिपरेशन सभी कंटिन्यू रखनी है, चाहे वो जनवरी में एग्जाम क्लियर करूँ, फरवरी में एग्जाम क्लियर करूँ, मार्च में एग्जाम क्लियर करूँ। काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनकी जो नर्सिंग है वही अभी यहाँ पे कंप्लीट नहीं हुई है, उनकी शायद दिसंबर में होगी, जनवरी में होगी, फरवरी में होगी, तो वो लोग भी इस चीज़ को लेकर टेंशन में बैठे हैं, वो लोग भी टेंशन ले रहे होंगे इस चीज़ के ऊपर। तो भाई देखो, अगर बाई चांस 31 दिसंबर 2023 के बाद अगर आपकी वैकेंसीज यहाँ पे बंद हो रही है, इसका मतलब अगर टेम्परेरी पोस्ट लग रहा है तो डेफिनेटली वो रीओपन होंगी। सही बात है कि नहीं? आप सभी लोगों को इस चीज़ के बारे में पता है कि जो OET का जो हमारा रिजल्ट होता है वो हमारा दो साल तक वैलिड होता है। अगर मानो आपने 31 दिसंबर 2023 को अपना एग्जाम दिया और आप अपना एग्जाम क्लियर कर चुके हैं वहाँ पे, और यहाँ पे इन लोगों ने टेम्परेरी पोस्ट लगा दिया कि अभी हम लोग RECRUITMENT नहीं करेंगे, तो फिर भी आपको दो से तीन महीने तो लगेंगे यहाँ पे RECRUITMENT होने में। अगर आपकी नॉर्मल वैकेंसीज भी चल रही हैं, अगर वैकेंसीज अवेलेबल भी हैं, तब भी आपको दो से तीन महीने तो लगेंगे वैसे भी, क्योंकि अभी आपने OET तो क्लियर किया है, OET क्लियर करने के बाद आपको अपना सीबीटी एग्जाम भी देना है, सीबीटी एग्जाम देने के बाद आपको एनएमसी रजिस्ट्रेशन भी करना है, उसके बाद आपको अपना इंटरव्यू भी देना है, आपको अपना मेडिकल टेस्ट भी करवाना है, आपको अपने डॉक्यूमेंट्स भी प्रेजेंट करने हैं, आपका वीज़ा आएगा, टिकट आएगा, सीओएस आएगा, सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप आएगा।
तो उसके अंदर भी तो टाइम लगेगा आपका। तब तक जो आपकी RECRUITMENT है वो दोबारा से स्टार्ट हो जाएंगी। अगर नहीं भी होती हैं तो आपके पास एक अपर हैंड है उन बच्चों से जो बच्चों ने टेंशन में आके अपना एग्जाम दिया और फेल कर गए, है ना। बट आपके पास आपका एक पॉजिटिव रिजल्ट है, आपने अपनी सीबीटी भी क्लियर कर ली, आपका एनएमसी का रजिस्ट्रेशन भी चल रहा है, आपकी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, बस आप वेट कर रहे हैं खाली अपनी वैकेंसी का। मीनवाइल आप क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि दो साल तक आपका रिजल्ट, अ, वैलिड है, तो मीनवाइल आप किसी हॉस्पिटल में जाके काम करना स्टार्ट कर सकते हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपको, आपको लगता है कि मैं प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके काम करना चाहता हूँ, मुझे काम करना है, मुझे काम सीखना है, क्योंकि देखो काम सीखना भी ज़रूरी है, सही बात है कि नहीं। दूसरा, अगर आपको लगता है कि यार, अ, जब भी जैसी वैकेंसी आएंगी और उनको, अ, फ्रेशर्स नहीं चाहिए होंगे, एक्सपीरियंस नर्सेज चाहिए होंगे, तो एटलीस्ट मेरे पास स्टिल वर्किंग शो कर सकता हूँ मैं, चाहे वो छः महीने का हो चाहे वो एक साल का हो, मैं अपना एक्सपीरियंस शो कर सकता हूँ, चाहे वो छः महीने का हो चाहे, चाहे एक साल का हो। तो हाँ, आप लोग रेडी रहना इस चीज़ को लेके कि हाँ अगर इकतीस को बंद भी हो रहा है RECRUITMENT, बट मेरे को मेरी जो प्रिपरेशन है वो कंटिन्यू रखनी है, चाहे मैं अपनी जनवरी में एग्जाम क्लियर करूँ या फरवरी में एग्जाम क्लियर करूँ। जिस दिन रिक्रूटमेंट्स खुलेंगी, जिस दिन रिक्रूटमेंट्स दोबारा से स्टार्ट होंगी, मेरे पास एक पॉजिटिव OET का रिजल्ट होगा, मेरे पास एक पॉजिटिव सीबीटी का रिजल्ट होगा, मेरे पास एनएमसी का रजिस्ट्रेशन होगा। जैसी वैकेंसी खुलेंगी तो मुझे प्रायोरिटी मिलेगी, क्योंकि मैंने ये सारी चीज़ें कर ली हैं। उन बच्चों को नहीं मिलेगी जो पैनिक करके बैठे हैं और अपना एग्जाम फेल करके बैठे हैं। दूसरा, उन बच्चों को नहीं मिलेगी जिन्होंने अपनी प्रिपरेशन इस चीज़ को लेके छोड़ दी कि भाई अब तो यूके में अपना कुछ होगा ही नहीं। समझ रहे हो बात को मैं क्या बोल रहा हूँ? तो आप अभी फिलहाल जो भी आपके न्यूज़ आपके सामने आई है, तो मैं चाहता हूँ ये न्यूज़ आप लोगों को किसी भी तरह से, किसी भी प्रकार से आप लोगों को अफेक्ट ना करे। आप अपनी OET की प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखें और जैसे ही आपकी OET की प्रिपरेशन कंप्लीट होती है, चाहे वो दिसंबर में हो, चाहे जनवरी में हो, चाहे फरवरी में हो, आप लोग अपना एग्जाम क्लियर करें और यहाँ पे आके एज ए रजिस्टर्ड नर्स काम करें, ना। प्लीज़ ये जो फियर ऑफ मिसिंग आउट है ना, इसके अंदर आप लोग ना जाएं, इस पैनिक के अंदर ना जाएं। और, अ, मैंने जैसे आपको बताया, दो चीज़ें होती हैं, एक होता है टेम्परेरी पॉज, एक होता है बैन। तो ये टेम्परेरी पॉज होगा अगर होगा तो, क्योंकि न्यूज़ अभी तक नहीं आई है, ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई है, और इसलिए मैं इसके ऊपर वीडियो नहीं बना रहा था। बट मेरे पास इतने सारे मैसेजेस आए हैं, ये सारी चीज़ें आई हैं, इसलिए मेरे को ये वीडियो बनानी पड़ी है। इसलिए मैं आप लोगों के सामने आया हूँ क्लियर करने के लिए कि प्लीज़ आप लोग पैनिक ना करें, अपनी प्रिपरेशन के ऊपर ध्यान दें, अपना एग्जाम क्लियर करें, आप लोग रेडी रहें किसी भी चीज़ को फेस करने के लिए, किसी भी, अ, जो पॉज आएगा, बैन आएगा, जो भी चीज़ें आएंगी उसको फेस करने के लिए। सही बात है कि नहीं? अगर आपके पास रिजल्ट नहीं है तो भाई आप वैसे भी कहीं पे एलिजिबल नहीं हो। अगर आपके पास एग्जाम क्लियर आपका नहीं है तो आप वैसे भी एलिजिबल नहीं हो। पर अगर आप एलिजिबल हो, आपका एग्जाम क्लियर है, आपकी सीबीटी क्लियर है, तो जिस दिन बैन खुलेगा उस दिन सबसे पहले आपको प्रायोरिटी मिलेगी। मैं तो आपको ये कहूंगा। तो जस्ट बी पॉजिटिव। बाकी जो न्यूज़ आ रही हैं उसके हिसाब से ना चल के अपनी प्रिपरेशन के ऊपर ध्यान दो आप सब लोग, है ना। तो उम्मीद करता हूँ आपको शायद ये वाली वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और जो भी मैंने डिकोड किया है इसके अंदर आपको वो सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। तो आप लोग मुझे instagram के ऊपर फॉलो कर सकते हो। अगर भाई कोई भी इस चीज़ को लेकर टेंशन ले रहा है, इस न्यूज़ को लेकर टेंशन में है, तो आप लोग मुझे instagram पे फॉलो कर सकते हो। मैं वहाँ पे फिलहाल जो भी वैकेंसीज आई हुई है मैं वहाँ पे डाल दूंगा। सारी की सारी फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो भी RECRUITMENT है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो वैकेंसीज हैं फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप लोग चाहें तो वो जो वैकेंसीज मैं आप लोग के सामने डालूंगा, आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं उन चीज़ों के लिए, आपके लिए वो RECRUITMENT ओपन है, है ना। तो मैं, मैं अब ये करूंगा कि हाँ आप लोगों के लिए वैकेंसीज डालनी स्टार्ट करूंगा instagram की जो मेरी स्टोरीज हैं उसके अंदर, ताकि आप लोग को वहाँ से थोड़ी हेल्प हो सके। और अगर आपको मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में जानना है तो मेरा एक चैनल है, sandeep Chauhan vlogs करके, अभी तक मेरे को नाम भी याद नहीं हुआ है उसका, नहीं हाँ, तो संदीप चौहान व्लॉग्स करके आप लोग फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको पता चले कि मेरी लाइफ में क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। नहीं खाली Chauhan UK vibes और नर्सिंग के अलावा जितनी भी मेरी चीज़ लाइफ में चीज़ें चल रही हैं आपको उन चीज़ों के बारे में उस वाली चैनल से पता चलेगा। तो आप लोग हाँ उस चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर। Thank you so much guys, आपने हमें इतना टाइम दिया, धन्यवाद।